हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम मोमोज बनाएंगे। ये रेसिपी तिब्बत व नेपाल की है, लेकिन इंडिया में आने के बाद यहाँ के स्वाद में बदल गई है। यहाँ के बच्चों को बहुत पसंद आती है। मोमोज कई तरह से बनाए जाते हैं। आज हम Veg momos बनाएंगे। Veg momos बनाना शुरू करते हैं। मोमोज बनाने के लिए सबसे पहले मैदा को गूँथ कर तैयार करेंगे। यह हमने एक कप मैदा ली है। इसमें चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। नमक और मैदा को मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एकदम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। ये मैदा हमने सॉफ्ट हाथ से गूँथ लिया है। अब हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसे चिकना होने तक मस लेंगे। सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लिया है। आटे को ढककर 15-20 मिनट के लिए रख देंगे। इस आटे को लगाने में आधा कप से थोड़ा कम पानी लगा है। तब तक हमारा आटा सेट होता है, तब तक हम मोमोज की स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे। पत्ता गोभी को कद्दूकस करेंगे और पत्ता गोभी हमने 250 से 300 ग्राम ली है। एक गाजर भी ली है। अगर गाजर न हो तो केवल पत्ता गोभी भी ले सकते हैं। और आप और दूसरी सब्जियां भी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, जैसे मटर, शिमला मिर्ची। अब हम गाजर को भी कद्दूकस कर लिया है। गाजर और पत्ता गोभी दोनों को धोकर लिया था। इन दोनों को हमने कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस की हुई गाजर को पत्ता गोभी वाले बाउल में डाल देंगे। अब इनके लिए तड़का बनाकर तैयार करेंगे। एक फ्राई पैन लेंगे, इसमें दो चम्मच ऑयल गरम करेंगे। ऑयल हमारा गरम हो गया है। अब इसमें कद्दूकस की हुई अदरक डालेंगे और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे। इनको हल्का सा भूनेंगे और इसे पत्ता गोभी और गाजर में मिला देंगे। और इसमें अब इसमें दो चम्मच कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। हमारे आटे को रखे हुए पंद्रह से बीस मिनट हो गई है। अब उसे भी चेक कर लेते हैं। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और आटे को मसलेंगे और मसल मसल कर चिकना कर लेंगे। और अब हम आटे को छोटे छोटे पीसों में तोड़ लेंगे। पहले हम हाथों पर थोड़ा सा ऑयल और लगाएँगे और आटे को हाथ से पकड़कर लंबा लंबा कर देंगे और लंबा लंबा करके इसको छोटे छोटे पीसों में तोड़ लेंगे। हमने सारे आटे को तोड़कर तैयार कर लिया है। अब इसमें से एक लोई लेंगे और बाकी को ढककर रख देंगे ताकि ये सूखे नहीं। इसे हम थोड़ा सा आटा लगाकर पतला पतला बेलेंगे और बेलने में चिपके तो और सूखा आटा लगा लेंगे। जो पूड़ी हम बेल रहे हैं वो बीच में से पतली नहीं होनी चाहिए, किनारों पर चलाना चाहिए और प्लेट में रखेंगे। इसी तरह से कुछ और पूड़ियाँ बेल लेंगे। अब ये बेल गई हैं। अब हम इनमें स्टफिंग भरकर तैयार करेंगे। चकले पर पूरी को रखेंगे और इसमें एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग रखेंगे और इसे फोल्ड करेंगे। इसको फोल्ड करने के लिए वैसे तो कई तरीके से कर सकते हैं। एक तरफ़ से पकड़ेंगे और एक फोल्ड देंगे, फिर और पकड़ेंगे, फिर उसी के ऊपर दूसरा फोल्ड देंगे, फिर और पकड़ेंगे, उसी के ऊपर तीसरा फोल्ड देंगे। इस तरह से आधी लोई के फोल्ड बना लेंगे और आधी तरफ़ से उसको उन फोल्डों के ऊपर चिपका देंगे और मोमोज की शेप दे देंगे। आप देखिए, हमारा एक मोमोज बनकर तैयार हो गया है। अब इसे प्लेट में रखेंगे। अब हम दूसरा मोमोज बनाएँगे। इसके लिए भी हम स्टफिंग रखेंगे और दोनों तरफ़ से बीच में पकड़ेंगे और चिपका देंगे। दूसरी तरफ़ से आटे को उठाकर चिपका देंगे। इस तरह से क्रॉस की तरह चिपका देंगे और यह दूसरी शेप बनकर तैयार हो गई है। देखने में बड़ा ही अच्छा दिख रहा है। इन्हें बनाना बड़ा ही आसान है। इस तरह से आप अपनी पसंद से मोमोज को शेप दे सकते हो और इसी तरह से सारे मोमोज बनाकर तैयार कर लेते हैं। हमने सारे मोमोज बनाकर और भर कर तैयार कर लिए हैं। हमने कई तरह की शेप में मोमोज बनाए हैं। अब इन्हें पकाएँगे। मोमोज पकाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ एक चलनी ली है, उसको ऑयल से ग्रीस कर लेंगे क्योंकि इसमें रखकर हम मोमोज को पकाएँगे। और उधर भगोने में हमने पानी गर्म करने रख दिया है, वो भी हमारा बॉईल हो गया है। अब इस चलनी को उस भगोने पर रख देंगे।
चलनी ऐसी होनी चाहिए जो भगोने पर सेट हो जाए और इससे स्टीम भी बाहर ना निकले ढकने पर। हम एक एक करके इस पर मोमोज रखेंगे। जितने इसमें आ जाएँगे उतने रखेंगे। हमने सारे मोमोज पूरी चलनी पर रख दिए हैं। मोमोज को ढककर 10 मिनट तक पकने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। 10 मिनट हो गए हैं। हमारे मोमोज भी पककर तैयार हो गए हैं। मोमोज का कलर चेंज हो गया है। मोमोज पर शाइनिंग आ गई है। गैस बंद कर देते हैं और चलनी हमारी भगोने में पूरी तरह से सेट है और यह गर्म भी है। तो इसे किसी चिमटे या कपड़े से नीचे उतारेंगे और मोमोज को गरम गरम ही सर्व करेंगे, क्योंकि गर्मा गर्म मोमोज ही खाने में अच्छे लगते हैं। ये बहुत ही अच्छे मोमोज बने हैं और इन्हें बनाना बहुत आसान है, लेकिन मोमोज बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। पर दो जने मिलकर बनाएँगे तो बातों ही बातों में आसानी से मोमोज बनकर तैयार हो जाएँगे। मोमोज को गर्मा गर्म ही परोसा जाता है, पर हमें मोमोज थोड़ी देर बाद में खाने हों तो मोमोज को बनाकर रख लें और सात आठ मिनट ही पकाएँ और फिर किसी कपड़े से ढककर रख लें। और जब सर्व करने हों तो बिल्कुल इसी तरह से चलनी में रख कर दो तीन मिनट भाप में पकाएँ या माइक्रोवेव में भी रख कर कर सकते हैं और गर्मा गर्म परोसें। मोमोज को लाल मिर्च की तीखी चटनी, वाइट सॉस या हरी चटनी के साथ सर्व करें। तो आप मोमोज खाइए और बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।